हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका Riddick's Classroom में। सो आई होप कि आप लोग अपने घर में सेफ और फिट होंगे। तो दोस्तों, एक बार फिर से मैं एक नया नोटिफिकेशन लेके आ चुका हूँ। तो किसका है नोटिफिकेशन, तो आइए देखते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन में HPPSC CONDUCTOR RECRUITMENT 2023। तो HPPSC के तरफ से आ गया है, मतलब हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस सी का क्या है कमीशन, हाँ, तो उनके तरफ से आ गया है रिक्रूटमेंट 2023। तो यहाँ पे देखिए और ज़्यादा डिटेल में देखते हैं। HPPSC CONDUCTOR RECRUITMENT 2023। तो Himachal Pradesh Public Service Commission has release the official notification for HPPSC CONDUCTOR RECRUITMENT 2023 for filling up 360 conductor post on the official website. तो ये उनका वेबसाइट दिया गया है। तो यहाँ से एक चीज़ पता चल गया है कि 360 कंडक्टर पोस्ट है, 360 वैकेंसीज है। तो CONDUCTOR RECRUITMENT 2023 online application is active till 1 May 2023। तो फर्स्ट मई तक ऑनलाइन एप्लीकेशन चलता रहेगा। इसका मतलब फर्स्ट में लास्ट डेट भी है, तो लास्ट डेट फर्स्ट में है। तो आइए थोड़ा और डिटेल में जानते हैं। तो यहाँ पे देखिए, रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन किसके तरफ से निकला है, Himachal Pradesh Public Service Commission HPPSC। तो उनके तरफ से निकाल निकला है। तो पोस्ट नेम क्या है, कंडक्टर का पोस्ट है। और यहाँ पे कैटेगरी गवर्नमेंट जॉब, बिल्कुल 100% गवर्नमेंट जॉब है, कोई डाउट ही नहीं है। वैकेंसीज कितना है, 360, जैसे कि पहले मैंने बोल दिया था। जॉब लोकेशन दिया गया है हिमाचल प्रदेश। अगर आप अप्लाई करते हैं और आप पर आपको जॉब मिल जाता है तो आपका जो पोस्टिंग है वो कहाँ पे होगा, हिमाचल प्रदेश में होगा। और यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन डेट्स, तो डेट्स जैसे देख सकते हैं आप, 4 अप्रैल 2023 को स्टार्ट हुआ था, आज 6 अप्रैल है तो 4 को स्टार्ट हुआ था और फर्स्ट मई 2023 तक है, मतलब लास्ट डेट फर्स्ट में है। तो लास्ट तक मत रुकिएगा क्योंकि सर्वर का आपको पता ही है बहुत ख़तरनाक रहता है लास्ट में। और मोड ऑफ अप्लाई ऑनलाइन होगा और ऑफिशियल वेबसाइट दिया गया है उनका, ये देखिए H P P S C dot H P dot gov dot in. तो ये है उनका ऑफिशियल वेबसाइट। तो अगर आपको अप्लाई करना है तो आपको ऑफिशियल वेबसाइट में जाना पड़ेगा, तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं और वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं मतलब कैसे काम करता है HPPSC। तो वहाँ से सारा डिटेल्स आप ले सकते हैं, उसके बाद आराम से आप अप्लाई कर सकते हैं। आप वहाँ से पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं इस रिक्रूटमेंट का। तो यहाँ पे फिर से आ गया है इंपॉर्टेंट डेट्स। तो जैसे कि मैंने बोल दिया था आपको, एप्लीकेशन स्टार्ट 4 तारीख को हुआ था और लास्ट डेट है फर्स्ट मई 2023। और यहाँ पे एग्ज़ाम डेट्स अभी नोटिफाई नहीं किया है, नोटिफाई लेटर करके लिखा हुआ है क्योंकि एग्ज़ाम डेट अभी बाद में निकलेगा, मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा जब अप्लाई मतलब एग्ज़ाम डेट निकलेगा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे सारा डिटेल्स और दिया गया है। HPPSC CONDUCTOR RECRUITMENT vacancy details, तो यहाँ पर फिर से वही आ गया है। The total number of vacancies is 360 for CONDUCTOR post. तो 360 पोस्ट है कंडक्टर का। और क्वालिफिकेशन क्या चाहिए ये इंपॉर्टेंट है। देखिए 10+2 इंटरमीडिएट, मतलब 12 का चाहिए आपको। 10+2 pass from recognise board of school education university और equivalent and who possesses a valid CONDUCTOR licence. तो 12 का चाहिए और कंडक्टर का लाइसेंस चाहिए, तभी आप इसको मतलब अप्लाई कर सकते हैं, कंडक्टर पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद नीचे देखिए एज लिमिट, कितना एज होना पड़ेगा अगर आप, मतलब आपको मिनिमम एज दिया गया है 18 इयर्स, उससे कम नहीं होगा, 18 साल होना ही पड़ेगा। और मैक्सिमम एज दिया गया है 45। तो सिंपल सी बात है, 18 to 45 years of age. ये क्या आ गया, सॉरी काट देता हूँ इसको। हाँ कहाँ पे था, 18 to 45 year of age, तो 18 से 45 ईयर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद है सिलेक्शन प्रोसेस। तो कैसे होगा सिलेक्शन प्रोसेस? सबसे पहले तो होगा रिटन एमसीक्यू टेस्ट, आपको रिटन एग्ज़ाम देना पड़ेगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अगर आपने एग्ज़ाम पास किया तो सब डॉक्यूमेंट्स देखा जाएगा आपका, उसके बाद बढ़िया मतलब जॉब लग गया। यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन फ़ीस ईडब्ल्यूएस और जनरल के लिए 400 चाहिए, S C S T O B C E W S B P L ये सब के लिए 100 चाहिए। और बाकी फीमेल कैंडिडेट्स और ex serviceman of S P के लिए नील, नील मतलब एक रुपये भी नहीं चाहिए, फ्री में कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए steps to on apply online, यहाँ पे स्टेप्स दिया गया है कैसे आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। पहले तो वेबसाइट में जाना पड़ेगा, फिर अप्लाई लिंक पे क्लिक करना पड़ेगा, फिर डिटेल्स और अपलोड डॉक्यूमेंट, फिर एप्लीकेशन फ़ी, फिर डाउनलोड एप्लीकेशन प्रिंट। तो इसके लिए तो अलग ही वीडियो बनेगा, ऐसे बोलने से आपको मतलब हवा भी नहीं लगेगा, दिमाग से ऊपर जाएगा। तो उसके लिए अलग वीडियो मैं बना दूंगा। फिलहाल तो यही था नोटिफिकेशन HPPSC के तरफ से कंडक्टर का कितना 360 पोस्ट है। तो अगर आपका आप एलिजिबल है, और यहाँ पे देख लीजिए 1st may, मैं फिर से बता दे रहा हूँ लास्ट डेट है, तो आप लोग अप्लाई कर लीजिएगा। अगर आपका क्वालिफिकेशन है, सब चीज़ एकदम ठीक है, डॉक्यूमेंट भी सब ठीक है, तो आप बढ़िया करके अप्लाई कर दीजिए। और, और क्या, और तो यही था। और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही मैं आपको बहुत ही जल्दी नोटिफिकेशन दे देता हूँ। तो और फ्यूचर नोटिफिकेशंस के लिए आप सब्सक्राइब करके रखिए और लाइक भी कर दीजिएगा, थोड़ा सा मतलब मैं मोटिवेट हूँ, नया चैनल है तो मैं मतलब जितना अच्छे से हो सके मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। और हाँ, पीडीएफ अगर आपको अच्छे से देखना है, पीडीएफ तो आपको वेबसाइट में ही मिल जाएगा उनका, जो मैंने नी-, बता दिया था आपको, उनका ऑफिशियल वेबसाइट। तो यही था। Thank you very much and जय हिंद।